हेलो गाइस, आज हम लोग पढ़ेंगे polity और polity में हम पढ़ रहे थे मूल अधिकार फंडामेंटल राइट उसमें आगे आगे के आर्टिकल्स आज हम देखेंगे 19, 20 और 21। इससे पहले देखेंगे फैक्चुअल क्वेश्चन अपना। तो देखिए राजस्थान के कौन कौन से लोक नृत्य फेमस हैं। तो देखिए कालबेलिया मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, तेरह ताली, भवई और घूमर, ठीक है, इनको आप याद रखिएगा। कालबेलिया, तेरह ताली, भवई और घूमर राजस्थान के लोक नृत्य हैं। अब हम देखेंगे अपना टॉपिक। तो देखिए स्वतंत्रता के अधिकार में कौन कौन से आर्टिकल आते हैं। तो पहले आता है आर्टिकल 19, अनुच्छेद 19 जो हम पढ़ेंगे। इसमें क्या है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। पहले हमने पढ़े थे समानता के बारे में, अब हम पढ़ेंगे स्वतंत्रता। देखिए जब पहले समानता मिलेगी फिर स्वतंत्रता मिलेगी, ये याद रखिए। तो आर्टिकल 19 क्या है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। देखिए ऐसे याद रखिए कि जब आप 18 साल के थे, उसके बाद उस 18 के होने पे आप वयस्क हो जाते हैं, उसके बाद 19 से आपका क्या होता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता स्टार्ट हो जाती है। आप अपनी अभिव्यक्ति हर तरीके से कर सकते हैं। तो इस तरीके से एक याद करने का तरीका होता है कि आर्टिकल 19 अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ है। अब हम देखेंगे इसके अंतर्गत क्या आता है। ये आर्टिकल काफी बड़ा है। इसके अंतर्गत आर्टिकल नाइनटीन वन से नाइनटीन सिक्स तक छह खंड है। इसमें छह भाग हैं, जिसमें नाइनटीन वन के उपखंडों के तहत उपखंडों के अंतर्गत छह प्रकार की स्वतंत्रताएं घोषित की गई। तो देखिए इसमें सिक्स प्रकार की हमें स्वतंत्रताएं हैं, लेकिन मूलतः क्या थी, सात, अब कितनी है, छह। और नाइनटीन टू से नाइनटीन सिक्स तक इन पर लगने वाले युक्तियुक्त निर्बंधन बताए गए हैं। ये स्वतंत्रताएं निम्न है, लेकिन क्या है, ये हमें स्वतंत्रता मिली हुई है, लेकिन इस पे कुछ क्या है, निर्बंधन भी है। आ, तो वो हम देखेंगे क्या है। देखिए पहले हम पढ़ेंगे आर्टिकल क्या है, नाइनटीन वन का, ठीक है, आप इस ए भी बोलते हैं। नाइनटीन वन का में क्या दिया है, भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। मतलब आप कहीं भी भाषण दे सकते हैं, आप जो भी आपके मन में उसकी अभिव्यक्ति दे सकते हैं। तो देखिए इंडियन एक्सप्रेस बनाम भारत संघ 1985 के केस में सुप्रीम कोर्ट ने 19 का में वर्णित विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में ही प्रेस की स्वतंत्रता को भी निहित माना है। तो जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है वो ना इन आर्टिकल्स का विस्तार करती रहती है, इनके बारे में और इनमें चीजें जोड़ती रहती है, बताती रहती है। तो एक केस में सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि प्रेस की स्वतंत्रता भी नाइनटीन वन ए में ही आती है। अब वो भी एक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। मतदाता का उम्मीदवार से संबंधित सूचना का अधिकार भी सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नाइनटीन वन का में ही अंतर्निहित किया गया है। तो क्या है, जो मतदाता होते हैं, जो वोट देते हैं, तो उन्हें जो इसको वोट दे रहे हैं उससे संबंधित उसे सूचना मिले, ये भी अधिकार हमारा इसी में ही आता है। अब नाइनटीन वन का किससे था, अभिव्यक्ति और भाषण की स्वतंत्रता। नाइनटीन वन खा किसमें है, शांतिपूर्ण व हथियार रहित सम्मेलन का अधिकार। तो देखिए पहले आप क्या कर सकते हैं, बोल सकते हैं, है ना। एक याद करने का आपको तरीका बताती हूँ। पहले का में दिया है कि आप बोल सकते हैं, फिर खा में क्या दिया है कि आप सम्मेलन कर सकते हैं शांतिपूर्ण तरीके से। तो आप बोलेंगे कहाँ, सम्मेलन में ही तो बोलेंगे जहाँ लोग होंगे। तो पहला है बोलने की स्वतंत्रता, फिर है सम्मेलन का अधिकार, ठीक है। नाइनटीन वन का में है संगम और सहकारी समिति बनाने का अधिकार। तो देखिए आप बोलेंगे, कहाँ बोलेंगे? सम्मेलन में। सम्मेलन में क्या होगा? संगम होगा, मतलब आपस में लोग होंगे तो आप उनका संगम होगा। तो इस तरीके से थर्ड याद रखिए, संगम और सहकारी समिति बनाने का आपको अधिकार मिलता है इसमें। नोट, इसमें दिया हुआ है नाइन्टी सेवन संविधान संशोधन द्वारा सहकारी समितियों को भी शामिल किया गया। जो सहकारी समिति बनाने का अधिकार है वो बाद में शामिल किया गया। नाइनटीन वन घा में है भारत के राज्य क्षेत्र में आवास संचरण का अधिकार, मतलब आप भारत में कहीं भी घूम सकते हैं। तो पहले क्या था कि आप बोल सकते हैं, बोलेंगे कहाँ? सम्मेलन में, ठीक है। सम्मेलन में कैसे संगम बनाएँगे, उसमें उन्हीं लोगों को आप भाषण देंगे, ऐसे याद करने के लिए। तीसरा है कि आप अलग-अलग जगह घूम के भाषण दे रहे हैं। तो उसके बाद घा में क्या है, राज्य क्षेत्र में आभास, मतलब आप कहीं भी भारत में जा सकते हैं, संचरण का आपको अधिकार है। याद भी कराती जा रही हूँ मैं आपको ट्रिक से। उसके बाद नाइनटीन वन डा में क्या दिया है, भारत के किसी भी भाग में निवास करने और बसने का अधिकार। जब आप घूमेंगे तो आपका कहीं रहने का मन कर गया तो उसके बाद आप वहाँ पे निवास करेंगे, तो इसमें है निवास करने का अधिकार। उसके बाद देखिए नाइनटीन वन छह में कोई वृत्ति, उपजीविका, व्यवसाय या व्यापार करने का अधिकार, ठीक है। पहले आपने भाषण भाषण दिया है ना, भाषण कहाँ? सम्मेलन में, सम्मेलन में दिया, फिर उसके बाद संगम बनाया जो बोल रहे थे उनका। उसके बाद इसमें आया, उसके बाद आपको लगा कि आपको घूमना चाहिए तो आबाद संचरण की स्वतंत्रता। फिर आपने क्या किया, आप कहीं घूम रहे थे, आपको वहाँ रहने का मन कर गया तो निवास के अधिकार। फिर आपने कहा कि अब रहेंगे तो हमें जॉब भी करनी पड़ेगी तो व्यवसाय की स्वतंत्रता। इस तरीके से लाइन से आप इन्हें याद रखेंगे। तो देखिए नाइनटीन वन चा के नाइनटीन वन चा में क्या था, संपत्ति, संपत्ति का अधिकार था हमें, लेकिन उसको हटा दिया गया। फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मूल अधिकारों की सूची से हटाकर अनुच्छेद थ्री हंड्रेड का के तहत विधिक अधिकार बना दिया गया, ठीक है। इस इंग्लिश में ए बी सी करके होते हैं ये, तो वैसे भी आप याद रख सकते हैं अगर आपको रखना है। तो देखिए नाइनटीन वन चा में क्या है, संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया मूल अधिकार से, और इसको आ, हमने किसमें थ्री हंड्रेड का में विधिक अधिकार बना दिया। जो हमारा संपत्ति का अधिकार है वो हमारा विधिक अधिकार है, मूल अधिकार नहीं है। क्योंकि क्या है, जो हमारा हमारी सरकार होती है उसको बहुत सारी संपत्ति, बहुत सारी मतलब अधिग्रहण करनी होती है। मान लीजिए उसे कोई रेल बनानी है, कुछ बनाना है, तो वो मूल अधिकार नहीं रख सकते, तो उसे विधिक अधिकार बना दिया। और उसे कौन से संशोधन, फोर्टी फोर्थ जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट था उससे ऐसे हटाया गया। उपयुक्त स्वतंत्रताओं पर नाइनटीन टू से नाइनटीन सिक्स तक की गई युक्तियुक्त निर्बंधनों की घोषणा निम्न है। अब इन पे क्या है, कुछ निर्बंधन भी है, कुछ रोक भी है इन पे, तो वो क्या है, मतलब इन पे अगर सरकार चाहे तो रोक भी लगा सकती है, लेकिन किस आधार पे, तो कुछ आधार है। अब देखिए आपको अगर भाषण की स्वतंत्रता है तो ऐसा तो नहीं कि आप कुछ भी बोलेंगे, अगर आप देश के विरुद्ध बोलेंगे तो सरकार को आपको मतलब आपके खिलाफ कार्रवाई तो करनी होगी, तो इस पे कुछ हमारे निर्बंधन भी होते हैं। तो अनुच्छेद नाइनटीन टू, देखिए नाइनटीन वन का पर लगने वाले निर्बंधन के आधार। तो देखिए नाइनटीन वन का में क्या दिया था हमें सबसे पहले भाषण की स्वतंत्रता तो इस पर किस आधार पर रोक लगा सकती है? अगर भारत की सुरक्षा और संप्रभुता का सवाल है, न्यायालय की अवमानना, मानहानि, लोक व्यवस्था, विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध, शिष्टाचार एवं सदाचार, अपराध उद्दीपन। तो देखिए इन आधार पर अगर सरकार चाहे तो रोक लगा सकती है। देखिए अगर देश की सुरक्षा का सवाल है, न्यायालय की अवमानना हो रही है तो इन सारे आधार पर लगा सकती है। अनुच्छेद नाइनटीन थ्री, ठीक है, नाइनटीन वन खा पर लगने वाले निर्बंधन का आधार। तो देखिए नाइनटीन वन खा में था सम्मेलन का अधिकार तो इस पे किस आ, किस आधार पर सरकार रोक लगा सकती है? अगर भारत की संप्रभुता और अखंडता का सवाल है और लोक व्यवस्था का सवाल है। मान लीजिए आप सम्मेलन बना रहे हैं बीच रोड पे, है ना, तो ऐसा तो हो नहीं सकता, मतलब आप अगर सरकार की को, कोई कार्य रोक रहे हैं तो इस आधार पर क्या है, सरकार उस पर रोक लगा सकती है। अब अनुच्छेद नाइनटीन फोर में क्या है, नाइनटीन वन गा, ठीक है, नाइनटीन वन गा में क्या दिया था, संगम और सहकारी समिति बनाने का अधिकार। तो इस पर किस आधार पर सरकार रोक लगा सकती है? सदाचार, लोक व्यवस्था, भारत की संप्रभुता और अखंडता के आधार पर। अनुच्छेद नाइनटीन फाइव में क्या है, नाइनटीन वन घा और नाइनटीन वन डा पर लगने वाले निबंधन के आधार। तो देखिए इसमें क्या दिया हुआ था आपको, इसमें दिया हुआ था जो है हमारा निवास का अधिकार और व्यवसाय का अधिकार। तो देखिए साधारण जनता के हित में, सॉरी इसमें दिया हुआ था आभास संचरण की स्वतंत्रता और जो है हमारा निवास का अधिकार। तो अगर साधारण जनता के हित में सरकार इस पर रोक लगा सकती है किसी अनुसूचित जनजाति के हितों के संरक्षण के लिए, मान लीजिए कहीं पर कोई अनुसूचित जनजाति है तो वहाँ पर आप जाना, वहाँ पर सरकार ने लोक रोक लगा सकती है। आप तो ऐसे पूरे भारत में घूम सकते हो, लेकिन मान लीजिए कोई ऐस, ऐसी कोई अनुसूचित एसटी है, मतलब कोई अनुसूचित जनजाति है, है ना, वो बहुत वनरेबल है, वहाँ पर अगर लोगों को नहीं जाना है तो वहाँ पे सरकार रोक सकती है आपको जाने से। अब देखेंगे आर्टिकल नाइनटीन सिक्स में है नाइनटीन वन छा पर लगने वाला निबंधन। तो देखिए क्या है कि इसमें क्या था, व्यवसाय का अधिकार था हमारा। तो इस पर सरकार कैसे ल, ल, रोक लगा सकती है? साधारण जनता के हित में किसी वृत्ति या व्यापार के लिए तकनीकी अर्हताएँ निर्धारित करना। तो देखिए अगर कोई तकनीकी अर्हताएँ ज़रूरी है तो सरकार उस पर वो कर सकती है रोक। नागरिकों को व्यापार या व्यवसाय से पूर्णतः अंशतः इसलिए वर्जित करना कि राज्य किसी व्यवसाय पर एकाधिकार नियंत्रण करने के पक्ष में हो। साथ ही कोई ऐसा कार्य जो अनात्य को जैसे महिला और बच्चों के खतरनाक कार्यों में लगाना, तो इस आधार पर क्या है, सरकार रोक लगा सकती है। देखिए अब हम देखेंगे अनुच्छेद 20। अब अनुच्छेद 20 में क्या है, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। तो अगर अपराध, किसी ने कोई अपराध किया है तो उसमें दोष सिद्धि जो होती है उसके संबंध में संरक्षण के बारे में दिया हुआ है। अनुच्छेद 20 का संबंध इससे है कि राज्य किसी व्यक्ति को मनमाने तरीके से दंडित ना कर सके। अब देखिए अगर राज्य अगर मान लीजिए तानाशाह हो जाए तो वो क्या क्या है, किसी को भी उठा के जेल में डाल सकता है, तो वो ऐसा ना करे, मनमानी तरीके से दंडित ना करे, इससे भी हमें सुरक्षा मिलती है। तो इसके तीन भाग हैं।
अनुच्छेद जो बीस एक है, उसमें भूतलक्षी दांडिक विधियों से संरक्षण, किसी कानून को अतीतकालीन प्रभाव तिथि से लागू करना। यह आपराधिक कृत्य से संबंधित है। इसके अंतर्गत कोई व्यक्ति किसी अपराध के लिए तब तक दोषी नहीं माना जाएगा जब तक कि उसने ऐसा कोई कार्य करते समय किसी प्रवृत्त विधि का अतिक्रमण नहीं किया। मतलब अभी जो हमारी विधियाँ हैं उसी के अनुसार ही उनको मतलब दंड दिया जाएगा, कोई पुरानी विधि के अनुसार दंड नहीं दिया जाएगा। ठीक है, दोहरे दंड से संरक्षण। ट्वेंटी टू में क्या दिया, किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित नहीं किया जा सकता। मान लीजिए किसी ने एक अपराध किया है लेकिन उसे उसके लिए दो बार सजा नहीं दे सकते। यह निषेध केवल न्यायिक दंड के संदर्भ में है, विभागीय और प्रशासनिक दंड दिया जा सकता है। तो ये क्या है, लेकिन केवल न्यायिक दंड के बारे में, अपने ही विरुद्ध गवाही देने से संरक्षण। अब देखिए ट्वेंटी थ्री में दिया है कि किसी को अपने ही विरुद्ध गवाही देने के लिए नहीं कह सकते कि आप अपने ही खिलाफ गवाही दीजिए। इसमें तीन शर्तें हैं। पहला, आपराधिक कृत्य के मामले में अभियुक्त बनाया गया हो, विचारण की प्रक्रिया में उसे अपने ही विरुद्ध बाध्य किया गया हो, उसे अपने ही विरुद्ध गवाही देने हेतु बाध्य किया गया हो, तो मतलब उन्हें अपने ही खिलाफ बोलने को बाध्य नहीं किया जा सकता। अब देखेंगे article twenty one twenty one में प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। तो ऐसे यहाँ देखिए बीस और इक्कीस जुड़े हुए से हैं, वो अपराध में दोष सिद्धि से संरक्षण है और प्रा, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण है। तो देखिए article ट्वेंटी वन में कहा गया है किसी व्यक्ति को उसके प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। तो आप मतलब किसी देखिए अगर कानून के अनुसार किसी को फांसी दी जाती है तो उस विधि के द्वारा हम जो है उसको उसकी प्राण और दैहिक स्वतंत्रता को छीन सकते हैं। उसके अलावा किसी की भी प्राण और दैहिक स्वतंत्रता को सरकार नहीं छीन सकती, मतलब सबको जीवन का अधिकार है। तो देखिए न्यायालय द्वारा ए के गोपालन बनाम मद्रास राज 1950 के मामले में अनुच्छेद 21 में जीवन का अर्थ केवल जीवित रहने तक सीमित रखा गया, ठीक है। लेकिन 1978 में मेनका गांधी बनाम भारत संघ में अनुच्छेद 21 की व्यापकता को बढ़ाकर केवल जीवन का अर्थ जीवित रहने तक नहीं, मानवीय गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार माना गया। देखिए article 21 जो है उसके बारे में कई बार आ भी चुका है। इसमें क्या है, गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। ऐसा नहीं कि जीवन आप जानवर की तरह जिए, नहीं, मानवीय गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार मिलता है। साथ ही गोपनीयता का गोपनीयता का अधिकार, भोजन का अधिकार, रोजी रोटी का अधिकार, स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार आदि भी article 21 में शामिल है। मैंने आपको क्या बताया, सुप्रीम कोर्ट क्या है इनमें इन बढ़ाती रहती है इन article को। तो इसमें हमारे गोपनीयता, प्राइवेसी का अधिकार, भोजन का, खाने का है ना, स्वच्छ पर्यावरण का, ये सारे अधिकार भी इसमें शामिल हो गए हैं। अनुच्छेद 21 के संदर्भ में उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के फैसले, देखिए कुछ जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, उसने कुछ इससे रिलेटेड फैसले भी दिए हैं। जैसे पी रथिना रतिनाम बनाम भारत संघ 1994 के केस में आत्महत्या के अधिकार को मूल अधिकार स्वीकार कर लिया गया। पहले कहा था कि आत्महत्या का अधिकार हमारे मूल अधिकार में शामिल किया गया था, लेकिन बाद में हटाया गया। ज्ञान कौर बनाम पंजाब राज्य 1996 में इसमें आत्महत्या के अधिकार को मूल अधिकार नहीं मूल अधिकार स्वीकार नहीं किया गया जी, जीवन जीने पर ज़ोर दिया गया। बाद में क्या है, नहीं उन्होंने कहा नहीं आत्महत्या का अधिकार मूल अधिकार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा अरुणा रामचंद्र शानबाग बनाम भारत संघ नाइन दो हज़ार ग्यारह में निष्क्रिय इच्छा मृत्यु पैसिव यूथेनेशिया को स्वीकार किया गया। तो देखिए निष्क्रिय दो तरीके की इच्छा मृत्यु होती है। देखिए अगर कोई व्यक्ति मरना चाहता है, जीवन नहीं जीना चाहता है, तो उसको बोलते हैं वो इच्छा मृत्यु चाहता है। तो इच्छा मृत्यु दो तरीके की होती है, सक्रिय और निष्क्रिय। सक्रिय में मतलब क्या है कि किसी को मान लीजिए कोई केमिकल दे के, कोई पॉइजन दे के उसको मारा गया, और निष्क्रिय मतलब मान लीजिए कोई लाइफ सपोर्ट पर है, ठीक है, बहुत टाइम से कोमा में है, तो उसका लाइफ सपोर्ट खत्म कर दिया गया। तो इस तरीके से सक्रिय जो इच्छा मृत्यु है उसका इच्छा मृत्यु, दया मृत्यु के दो प्रकार है। तो जो सक्रिय दया मृत्यु है उसका अधिकार नहीं दिया है। आईपीसी की धारा 306 किसी व्यक्ति के लिए ऐसी हालत पैदा करना जिससे वह आत्महत्या को मजबूर हो जाए, ये गैर जमानती धारा है। इसके अंतर्गत दोषी व्यक्ति को 10 साल तक की सजा और जुर्माना हो सकता है। सेशन कोर्ट की ऊपरी अदालत में ही सुनवाई का अधिकार है। तो ये सब जो है फैसले रहे सुप्रीम कोर्ट के। आईपीसी की धारा 307 किसी व्यक्ति पर हत्या के इरादे से चोट पहुँचाने का केस दर्ज किया जाता है, यह भी गैर जमानती अपराध है और 10 साल की सजा और जुर्माने के साथ इसमें भी ऊपरी अदालत में ही सुनवाई का अधिकार है। आईपीसी की धारा 309 आत्महत्या का प्रयास करना दंडनीय अपराध है। तो देखिए अगर आप आत्महत्या का प्रयास करते हैं तो उसको दंडनीय अपराध बनाया गया। अब देखिए अनुच्छेद ट्वेंटी वन ए में क्या है, शिक्षा का अधिकार जोड़ दिया गया। रात छः से चौदह वर्ष के बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा उस प्रक्रिया से देगा जो वह उचित समझे। तो देखिए अब क्या है, शिक्षा का अधिकार जोड़ दिया गया छः से चौदह तक वर्ष तक के बच्चों के लिए। Eighty six constitution amendment act जो हुआ था 2002 के द्वारा इसे जोड़ा गया। देश में पहली बार नदी को मिला संवैधानिक दर्जा। अब देखिए इस, इसके तहत ही क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने कई सारे फैसले दिए, तो वो मैं आपको बता रही हूँ। उत्तराखंड हाई कोर्ट ने गंगा यमुना को विधिक व्यक्ति की तरह अधिकार प्रदान किया गया है। अब इनने कहा है जो नदियाँ हैं वो एक लीगल पर्सन है, मतलब उसके भी अधिकार ऐसे ही हैं जैसे एक व्यक्ति के होते हैं। तो गंगा यमुना के भी इसी तरीके के अधिकार है, अर्थात नदियों को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हो गया। अब इन दोनों नदियों को क्षति पहुंचाना किसी इंसान को नुकसान पहुँचाने जैसा माना जाएगा और उसी तरह दंड मिलेगा। विदित है कि इससे पहले न्यूजीलैंड ने वांगानुई नदी को जीवित मानव के समान अधिकार दिए हैं। देखिए हम पढ़ रहे हैं पूरा अपना यूपीएससी के हिसाब से, तो हम पढ़ रहे हैं सारे आर्टिकल काफ़ी डिटेल में, ताकि कैसा भी क्वेश्चन आए तो हम सॉल्व कर लें, वरना एक लाइन में भी हो सकते थे ये कि आर्टिकल 19 में दिया है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, 20 में, ऐसे करके इनको एक एक लाइन में भी ख़त्म किया जा सकता था। इसलिए आपको ये डिटेल में पढ़ाए जा रहे हैं। एंड आप इन वीडियो अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ इनको दूसरों के साथ शेयर करिए और सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को। Thank you.